शशि बाबू मेरे कंसल्टेशन में काफ़ी दिनों से हैं और इनको किडनी स्टोन की दिक्कत थी और किडनी स्टोन भी बहुत बड़ी नहीं थी। अपने पुराने वीडियोस में हमने बड़ी बड़ी किडनी स्टोन सॉल्व होते हुए दिखाई आपको बहुत कम टाइम में, लेकिन आज हम आपको छोटी किडनी स्टोन दिखा रहे हैं जिसने हमें कितना झिलाया उसके बारे में भी बताएंगे। हमारे पास शशि बाबू हैं, ठीक है, और इनसे हम पूछेंगे ये हमारे पास कितने दिनों तक इलाज में हैं, कितने दिनों से हैं और इनको कितने एम एम की स्टोन थी और क्या-क्या दिक्कतें थीं, क्यों नहीं सॉल्व हुई और कैसे सॉल्व हुई, ये भी जानना ज़रूरी है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। Dr Atul kumar Singh Niramaya homeopathy से ज़रूरी ये है कि आप एक कॉन्सेप्ट को समझिए जिस कॉन्सेप्ट पे हम भी काम करते हैं, प्रत्यक्षम किम प्रमाणम। प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं है, जो दिखता है वो सही भी होता है। सो दैट्स वाई शशि से पहले पूछते हैं, शशि इलाज करता करवाते हुए कितने दिन हो गए तुम्हें मेरे पास?
ये डेढ़ साल हो गया होगा।
डेढ़ साल। कितने एम की पथरी थी?
तीन एम एम, चार एम एम और नौ एम एम, आठ एम एम, ऐसे चार पथरी था।
चार पथरियां थी बड़ी बड़ी। बड़ी वाली पथरी जल्दी निकल गई?
हाँ, पर, पर, वो तो एक डेढ़ दो महीने के अंदर निकल गई।
कितने दिनों में बड़ी वाली निकल गई थी बेटा? डेढ़ से दो महीने में बड़ी वाली निकल गई, छोटी वाली नहीं निकली। छोटी वाली को निकालने में डेढ़ साल लग गया।
डेढ़ साल लग गया।
डेढ़ साल का पूरा टाइम लगा छोटी पथरी को निकालने में। शुरू की जो आठ नौ एम एम की थी मुश्किल से एक डेढ़ महीने में निकल गई, क्योंकि जो छोटी वाली स्टोन थी वो इम्पैक्टेड थी। अब समझिएगा इस बात को, शशि के पास पूरा ऑप्शन था कि वो छोड़ के क्विट कर सकता था, वो किसी और डॉक्टर को दिखा लेता, कोई ज़रूरी थोड़ी हमें को दिखाए वो। और इसके अलावा और भी ढेर सारी चीज़ें थी जो कर सकता, वो सर्जरी करवा सकता था, लेकिन भाई शशि जो है वो हमारे ऊपर ब्लाइंड फेथ करते थे, तो इसलिए शशि काफ़ी दिनों तक रुके रहे। जब मरीज़ एक छोटी सी प्रॉब्लम के लिए लंबे दिनों तक डॉक्टर के कंसल्टेशन में रहता तो कई बार डॉक्टर का भी पेशेंस जवाब देने लगता, भाई कब तक एक ना एक कुछ ना कुछ दवाइयाँ नई नई ट्राई की गई। अल्टीमेटली एक एंटीसोरिक दवा के बाद फिर करवाया गया और फिर लास्ट में हमने शशि से बोला कि शशि नेक्स्ट टाइम हम सीटी स्कैन करवाएंगे और अल्ट्रासाउंड पे हमें भरोसा नहीं हो रहा, और इस बार बेटा लास्ट हम उपाय कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि आप जो हम प्रिकॉशन बता रहे हैं उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करो। तो एक महीने से शशि ने वही चीज़ें फॉलो की जो हमने बोला। <clears throat> एक बार शशि से भी सुनिए क्या क्या खाया पिया भैया एक महीने में तुमने।
सुबह में दही रोटी खा के आते थे और दोपहर में केरा से रोटी खाते हैं, केरा रोटी खा लेते थे।
बच्चा इतना डेडिकेटेड है कि मैंने बोला बेटा केला <laughs> जो होता है स्टोन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, तो बच्चे ने केला ही खाना शुरू कर दिया, सब छोड़ दिया।
और रात को रात में करेली रोटी खाते थे।
रात में करेला रोटी खाता <laughs> मतलब आप समझ लीजिए वो भी डेडिकेट हो गया कि हमें सर छुटकारा पाना है।
जब आप डेडिकेट होकर किसी चीज़ का इलाज करते हैं और करवाते हैं तो नो डाउट सक्सेस अचीव होती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारा पेशेंस जवाब देने लगता है, कई बार हमारे मन मुताबिक ट्रीटमेंट नहीं हो पाता है या फिर कहिए मन मुताबिक रिजल्ट नहीं मिलते हैं, जैसा हम एक्सपेक्ट करते हैं उस तरीके से रिजल्ट नहीं मिलते हैं। तो यहाँ जो सबसे बड़ी चीज़ जो आपका साथ देती है वो पेशेंस होता है। हाँ, नो डाउट इस बार जब मैंने शशि को दवा दी, मैंने ये सोच के दवा दी ये फुल एंड फाइनल मेडिसिन है, यदि इस बार नहीं निकला तो शशि लाख हमसे बोलें कि सर दो दिन, दो महीने और चार महीने और, हम सीधे शशि को रिकमेंड कर देते सर्जरी के लिए। दो एम एम का, तीन एम एम का इम्पैक्टेड स्टोन कोई ख़तरे की बात नहीं थी, लेकिन फिर भी हमें लगता है क्यों हम ऐसे पेशेंट को जलाएँ। सो दैट्स वाई ये ज़रूरी होता है समझना कि होम्योपैथी की भी अपनी लिमिटेड लिमिटेशन होती है। दो तरह के किडनी स्टोन बहुत झेलाते हैं। इसमें फर्स्ट नंबर पे जो होता है वो impacted stone होता है और जो सेकंड नंबर पे होता है वो स्टैगहॉर्न होता है। impacted stone भी निकलते हैं। अभी तक की अपनी लाइफ में यदि हमने आठ impacted stone के केसेस लिए होंगे तो लिटरली बता रहे हैं दो नहीं सही हुए, लेकिन छः सही हुए। वो छः वो सही हुए जिसमें पेशेंट हंड्रेड परसेंट डेडिकेट था और उसे लगता था किसी भी तरीके से सर आप सही करिए। सो दैट्स वाई आपका प्रिकॉशन और आपका डेडिकेशन काफ़ी मायने रखता है। आज की डेट में आने वाले टाइम में जब हम किडनी स्टोन के लिए हॉस्पिटल खोलेंगे तो बीस एम एम की किडनी स्टोन के केसेस लिए जाएंगे। पंद्रह दिनों के लिए मरीजों को आईपीडी में भर्ती करवाया जाएगा। आईपीडी जो होगी वो ओपन टाइप की होगी। ओपन टाइप का जहाँ फिजिकल एक्टिविटी खूब ज़्यादा, ऑपरेशन से बचना है, आइए पंद्रह दिन के लिए सारे काम छोड़ के आइए और यहीं रह के ट्रीटमेंट करवाइए। सवेरे से शाम तक दवा खाइए, अपने फिजिकल एक्टिविटी को और लाइफस्टाइल को ठीक करते हुए। Thank you very much. Doctor Atul Kumar Singh Niramaya homeopathy से। किडनी स्टोन के केसेस ठीक होते हैं, impacted stone भी ठीक होते हैं, लेकिन patience होना चाहिए मरीज़ में। धन्यवाद।